Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने YouTube channel को ऑल ईमेल आईडी से न्यू ईमेल आईडी पर कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बहुत सारे लोग अपने YouTube channel के अबाउट सेक्शन में उस ईमेल आईडी को ऐड करते हैं जिस ईमेल आईडी से वो अपने YouTube channel को साइन इन करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, YouTube के अबाउट सेक्शन में आपको कोई दूसरी ईमेल आईडी ऐड करनी चाहिए और जिस ईमेल आईडी से आप अपने YouTube channel को साइन इन करते हैं उस ईमेल आईडी को आपको सिक्योर रखना चाहिए ताकि आपका YouTube channel हैक होने से महफूज रहे। तो आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको यही सब बताने वाला हूं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि फ्रेंड्स मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप दोस्तों के लिए लेकर आता रहता हूं। चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वीडियो स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स मैं अपने चैनल के डैशबोर्ड पर आ चुका हूं। आप इस मेथड को अपने मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं आ जाता हूं सेटिंग्स में और यहाँ पर लिखा हुआ है परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ऑप्शन आ रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस और यहाँ पर लिखा है मूव परमिशन। फ्रेंड्स ये दो ऑप्शन जब भी आएंगे जब आपका चैनल ब्रांड होगा। अगर आपका चैनल ब्रांड नहीं होगा तो यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं आएंगे। और फ्रेंड्स आप ब्रांड चैनल किस तरह बना सकते हैं उस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो पर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ जाकर भी वो वीडियो देख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है keep managing permission in your brand account, मतलब आप अपने Brand Account की एक्सेस किसी और को देना चाहते हैं या आप अपने YouTube channel की एक्सेस किसी और को देना चाहते हैं। अगर फ्रेंड्स आपने ये वीडियो मेरी नहीं देखी तो इस टॉपिक पर भी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दूंगा, आप वहां जाकर भी वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर अपनी इस ईमेल आईडी का पासवर्ड टाइप कर लेता हूँ और यहाँ पर लिखा हुआ है नेक्स्ट, मैं इस पर आ जाता हूँ। ओके फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है इनवाइट न्यू यूज़र का, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपनी वो ईमेल आईडी टाइप करता हूँ जिस ईमेल आईडी पर मैं अपना YouTube channel transfer करना चाहता हूँ, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपनी ईमेल आईडी टाइप कर चुका हूँ Aaqib Ali official one nine nine three at the rate Gmail dot com. Friends यहाँ पर लिखा हुआ है choose a role, drop down पे क्लिक करता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहे हैं, टॉप पे लिखा हुआ है ऑनर और सेकंड पे लिखा हुआ है मैनेजर। मैं ऑनर पर आ जाता हूँ और यहाँ पर लिखा हुआ है इनवाइट, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ओके फ्रेंड्स इस ईमेल आईडी पे इनविटेशन सेंड हो चुका है। अब मैं ऐसे इस ईमेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ईमेल हमें रिसीव हो चुकी है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सेप्ट इनविटेशन, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है एक्सेप्ट एस और यहाँ पर ईमेल आईडी है जो ईमेल आईडी अभी हमने टाइप की थी, ठीक है। यहाँ से मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ।
और यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर अगेन पासवर्ड टाइप कर लेता हूँ और यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स अगेन मैं आ जाता हूँ मैनेज परमिशंस पर। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस और इस वक्त मेरा चैनल है टेक्निकल वाईटी और ये प्राइमरी ओनर है। ठीक है, अभी जो मैंने न्यू ईमेल आईडी टाइप की थी वो ये चैनल आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है ओनर, ड्रॉप डाउन पर क्लिक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन ऑप्शन आ रहे हैं। टॉप पे लिखा हुआ है प्राइमरी ओनर, सेकंड पे लिखा हुआ है ओनर और थर्ड पे लिखा हुआ है मैनेजर। मैं फ्रेंड्स सेलेक्ट कर लेता हूँ प्राइमरी ओनर क्योंकि मैं इस ईमेल आईडी पर अपना चैनल ट्रांसफर करना चाहता हूँ। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ भी आ रहा है make Aaqib Ali official the primary owner of technical K H I. यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रांसफर, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है, आपको सेवन डेज का इंतजार करना है और उसके बाद अगला प्रोसेस क्या होगा वो मैं आपको सेवन डेज के बाद बताऊंगा। फ्रेंड्स सेवन डेज गुजरने के बाद न्यू ईमेल आईडी से अपने YouTube चैनल को साइन इन कर चुका हूँ और आप देख सकते हैं इस वक्त मैं अपने YouTube चैनल के डैशबोर्ड पर हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स मैं आ जाता हूँ सेटिंग्स में और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ और यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पासवर्ड टाइप करना है और यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, मैं इस पर आ जाता हूँ। और फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है मैनेज परमिशंस, मैं इस पर आ जाता हूँ। ओके फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि न्यू ईमेल आईडी वाला चैनल टॉप पे आ चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ भी आ रहा है प्राइमरी ओनर। ठीक है, और ये ऑल ईमेल आईडी वाला चैनल सेकंड नंबर पे आ चुका है। ठीक है, मैं इसे रिमूव कर देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है रिमूव, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि बहुत ही ईजिली ओल्ड ईमेल आईडी वाला चैनल रिमूव हो चुका है। ठीक है, और यहाँ पर लिखा हुआ है डन, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अगेन अपने चैनल के डैशबोर्ड पर आ जाता हूँ और यहाँ से क्लोज कर देता हूँ और इसके बाद इस पेज को रिफ्रेश कर देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स मैं अपने चैनल के लोगो पर आ जाता हूँ और फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है स्विच अकाउंट, मैं इस पर आ जाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है Aaqib Ali official one nine nine three at the rate Gmail dot com. तो हमारा चैनल बहुत ही ईजिली न्यू ईमेल आईडी पर ट्रांसफर हो चुका है। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू चैनल। तो फ्रेंड्स ये Brand Account है। ठीक है, और ये हमारा चैनल है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी अपने YouTube चैनल पर जीमेल आईडी को बहुत ही इजीली चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स आई होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप दोस्तों के लिए लेकर आता रहता हूँ। मिलता अगली वीडियो में, जब तक दीजिए मुझे इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।